हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपके पशुओं के शरीर पर गहरे से गहरे यदि घाव हो गए हैं तो उन्हें आप कैसे ठीक करें। बिना इंजेक्शन के द्वारा आप अपनी जो गाय है, भैंस है या छोटे एनिमल्स हैं, सभी के ऑल एनिमल्स किसी भी तरह के पशु हैं, उनमें यदि जो गहरे घाव हो जाते हैं तो उनको आप कैसे ठीक करें उसके बारे में इस वीडियो के अंदर बताया जाएगा। क्योंकि मेरे पास बहुत इस तरह के कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारी जो गाय है या भैंस है या छोटे जो पशु हैं उनमें बहुत ज़्यादा गहरे घाव हो गए हैं, भर नहीं रहे हैं, तो इसके लिए हम क्या करें, कौन सी इस तरह का ट्रीटमेंट करें जिससे ये घाव भर जाएँ। वीडियो लंबी होगी, वीडियो को स्किप करके मत देखना। एक तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर तो घाव जो लंपी स्किन डिजीज़ की जो पशुओं में हुई थी उसकी वजह से भी गहरे घाव हो गए। कई इस तरह से यदि आपके पशु में कहीं पर चोट लग गई या कहीं इस तरह की यदि आपके पशु में दिक्कत आ गई उसकी वजह से भी आपके पशुओं के शरीर में घाव हो जाते हैं। यानी घाव कैसा भी हो, किसी भी स्थिति में हो, चाहे आपके पशुओं की बीमारी की वजह से यदि घाव हुआ हो या किसी बैक्टीरिया वायरल इन्फेक्शन की वजह से यदि आपके पशुओं के शरीर पर जो गांठें बन गई हैं वह फूट करके उनसे घाव हुआ हो, यानी किसी भी तरह का घाव हुआ हो, उसका इलाज आज आपको परमानेंट बता दिया जाएगा। तो ये इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल को देख रहे हैं तो आप पहले आप इस चैनल को Subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबा लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आपके पशुओं के शरीर पर कहीं पर घाव हो, चाहे पैरों में घाव हो या शरीर पर हो, तो उसको सबसे पहले यदि आपके पास यदि कोई चारा नहीं हो तो आप जो नीम की जो पत्तियां होती हैं या नीम की पत्तियों से जो पानी गर्म करते हैं उससे आप अच्छी तरह से उसकी ड्रेसिंग कर सकते हैं। उससे किससे? नीम की पत्तियों के पानी से आप उसकी अच्छी तरह से उसको साफ कर सकते हैं, घाव घाव को साफ करना है। या यदि आपके पास जिस प्रकार से लाल दवा हो उससे भी आप पशुओं के जो घाव हैं उसको आप साफ कर सकते हैं। और उससे यदि आपको अच्छा बेटर तरीका लेना है तो आप जो टिंचर आयोडीन आती है, जिस प्रकार से आप टिंचर आयोडीन ये इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। इसकी आप गोज बना करके उस घाव को अच्छी तरह से साफ कर लें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। टिंचर आयोडीन से यदि घाव को अच्छी तरह से साफ करेंगे तो किसी भी तरह की उसमें मिट्टी है या अदर जो अपशिष्ट पदार्थ यदि उसमें लग चुके हैं या कोई और चीज़ उसमें लग चुकी है तो वो उसी तरह से उसका जो घाव में है अच्छी तरह से उसकी ड्रेसिंग हो जाएगी। या उससे मवाद आ रही है तो उसको मवाद को आप अच्छी तरह से बाहर निकालें। देखो, सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि यदि आपके पशुओं के शरीर में यदि घाव हो गए, यदि उनमें मवाद आ गई, आपको दिख रहा है कि इसमें मवाद है, तो मवाद को भी दबा करके आप उचित तरह से अच्छी तरह से साफ करें। यानी उसमें जो भी यदि पड़ा है कचरा उसको अच्छी तरह से साफ करें। यदि साफ नहीं करेंगे तब तक आपके पशुओं के घाव परिपूर्ण रूप से भर नहीं पाएंगे। तो आप उसे अच्छी तरह से साफ कर लें, मवाद निकाल लें या टिंचर आयोडीन का प्रयोग करके उसकी गोज की सहायता से आप उसको अच्छी तरह से साफ कर लें। जब आप पशुओं के जो घाव को अच्छी तरह से साफ कर लेते हैं उसके बाद में आपको यदि आपको कुछ ऑइंटमेंट बताऊंगा उस ऑइंटमेंट का आपको प्रयोग करना है। घाव अच्छी तरह से साफ हो गया, साफ होने के बाद में जो एक आयुर्वेदिक ऑइंटमेंट आती है चर्मिल प्लस, या मैंने अदर जो वीडियो में आपको ऑइंटमेंट बताई है उस ऑइंटमेंट का भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यदि आप आयुर्वेद का यदि प्रयोग करना चाहते हैं, किसी भी तरह कोई साइड इफेक्ट नहीं है, किसी भी तरह का घाव हो, चाहे बैक्टीरिया वायरल डिजीज से हुआ हो या यदि आपके पशु में वैसे हो, तो ये चर्मिल ऑइंटमेंट लेनी है। इस ऑइंटमेंट में आपको क्या मिलाना है, ये ऑइंटमेंट लेनी है और साथ में आपको जो हल्दी और सरसों का तेल, जो हल्दी आपको क्या करना है, सरसों का तेल गर्म करना है, उसमें हल्दी डालनी है, उसका आपको एक पेस्ट सा बनाना है। वह पेस्ट आपको इस ऑइंटमेंट में, आप थोड़ी ऑइंटमेंट निकालें, थोड़ी हल्दी और जो सरसों का तेल मिलाया था उस ऑइंटमेंट को मिलाएं, इनको आप मिक्स कर लें। इसको मिक्स करके आप उस पशु के शरीर पर जो घाव हुए हैं उन पर आप अच्छी तरह से उन पर लेप कर दें। घाव को यदि आप अच्छी तरह से उस पर लेप कर देते हैं, बट चिंता क्या रहती है, जैसे यदि आप घाव पर दवा लगाते हैं, आपकी गाय या भैंस है उसको जीभ से अच्छी तरह से उसको चाट लेती है तो वह घाव वापस बन जाता है। तो जैसे यदि आप उस पर लेप करते हैं, लेप करने के बाद में आप किसी बैंडेज की सहायता से या किसी और कपड़े, सूती कपड़े की सहायता से भी अपने घर पर जो कपड़ा होता है उससे अच्छी तरह से उस घाव को बांध दें। बांधने के बाद में आपको पर डे के हिसाब से एक दिन में आपको बांध दिया, सेकंड डे आपको उसको ओपन करें और फिर आपको वही टिंचर आयोडीन से साफ करें और ये मलहम आप उस पर लगा दें। यदि उसमें किसी भी तरह के यदि कीड़े नहीं हैं, यदि आपको लग रहा है कि उसमें वर्म्स हैं साथ साथ में घाव में, तो आप उसमें कोई भी स्प्रे प्रयोग कर सकते हैं या टर्पेंटाइन ऑयल का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको टर्पेंटाइन ऑयल की प्रयोग करने की। इस ऑइंटमेंट से आपके पशुओं के घाव ठीक हो जाते हैं। रही बात यदि आपका पशु जिस प्रकार से यदि आप दर्द करता है, कई बार क्या करता है कि आपका पशु दर्द करता है, इसमें दर्द करता है तो इसमें आप निमोस्लाइड पैरासीटामोल या मिलोनेक्स मिलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल की बोलस, प्रेग्नेंट है तो मिलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल की बोलस, बड़े पशु हैं तो इन्हें दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम तीन दिन दे सकते हैं। छोटे हैं तो इन्हें एक बोलस सुबह और एक बोलस शाम तीन दिन दे सकते हैं। इससे क्या है कि आपका पशु दर्द नहीं करेगा। साथ साथ आपको सीपीएम की बोलस, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट की या एविल की टेबलेट भी आप दे सकते हैं। इससे क्या है कि आपके पशु को ज़्यादा वो खुजली या खाज वो नहीं चलेगी, तो आप एविल की टेबलेट दे सकते हैं या क्लोरफेनिरामाइन मेलेट की जो बोलस आती हैं वह भी आप प्रयोग कर सकते हैं, जिससे क्या है कि आपका पशु चाटे नहीं। रही बात अब एक और, यदि आपको जो नॉर्मल घाव है वह तो इससे ठीक हो जाते हैं, लेकिन यदि आपके पशु में गहरे घाव हो गए हैं, मवाद आ रही है, ब्लीडिंग हो रही है, ठीक नहीं हो रहे हैं, तो उसमें आपको एक मैं एक एंटीबायोटिक बोलस बताऊंगा। उस एंटीबायोटिक बोलस का प्रयोग करेंगे तो आपके पशु के घाव हैं वह ठीक हो जाएंगे। वह एंटीबायोटिक आपके पशु में इतनी तरह का कोई नुकसान भी आपके पशु में नहीं करेगी, लेकिन ज़्यादा मात्रा में आपको देना नहीं है। जिस तरह से वेलकोन की आती है मोक्सीवेल, जो आपको दिख रहा है मोक्सीवेल, जो आपको साल्ट दिख रहा है, इसके बारे में मेरे एक चैनल जो विजेंद्र वेट केयर है उस पर एक वीडियो भी बनी हुई है, लेकिन मैंने उस बोलस का नाम नहीं बताया, वो है मोक्सीवेल। इस बोलस का आप प्रयोग कर सकते हैं। ये इसलिए बताया कि ताकि इन दवाइयों में आप मोक्सीवेल का प्रयोग कर सकते हैं जो इस तरह की आती है, जिसके अंदर साल्ट हो मोक्सीफ्लोक्सासिन या अदर जो इसके अंदर साल्ट मिले होते हैं जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं, इस तरह की ये बोलस आती है। किसी भी तरह का घाव हो जो आपको ये ये एक बोलस, ये आप अपने पशु को एक बोलस पर डे के हिसाब से, हालांकि महंगी ज़रूर आती है, एक सौ बीस रुपये एम आर पी आती है, लेकिन आपके पशु में अच्छा रिजल्ट देगा। एक बोलस पर डे के हिसाब से आप तीन दिन से लेकर के पाँच दिन तक आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपके पशु में बहुत ही ज़्यादा गहरे घाव, मैं कह रहा हूँ कि यदि आपके घाव अच्छी तरह से सूख जाएंगे, बहुत जल्दी रिकवरी लेंगे आपके पशु घाव। रही बात यदि आपके पशु में वायरल डिजीज से यदि आपके पशु में घाव हुए हैं तो आपको अदर जो लिक्विड बताऊंगा उसका प्रयोग करना है, ये आपको प्रयोग करनी है। बड़े पशु हैं तो जिनका बॉडी वेट चार सौ से पाँच सौ है तो एक बोलस, उस दो सौ है तो हाफ बोलस, उनसे छोटे हैं तो इस बोलस का तीसरा हिस्सा आपको देना है। ये बोलस आप प्रयोग करना है। साथ साथ में आपके पशु में यदि इम्यूनिटी डाउन है, बीमारी से ग्रसित है, तो उसे अच्छी तरह से मल्टीविटामिन आप अपने पशु को देते रहें। मल्टीविटामिन देंगे तो उसकी इम्यूनिटी बनेगी, इम्यूनिटी बनेगी तो आपके पशुओं के जो घाव हैं वो अच्छी तरह से भरेंगे। मल्टीविटामिन में आप कोई भी जिस प्रकार से मल्टी स्टार है, अदर जो प्रोडक्ट आते हैं, वाइटम ऐसा आते हैं, कोई सा भी हो, वह दस से बीस एम एल आप उस पशु को पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। आपके पशु में अच्छी तरह से इस तरह की दिक्कत नहीं होगी, जल्दी से जल्दी आपका पशु रिकवरी लेगा। हमने बहुत से पशुओं के बिना इंजेक्शन के द्वारा भी इस तरह के पशुपालकों के घाव हैं, डेयरी फार्मर के बहुत फ़ायदा मिला, अच्छी तरह से वो खुश भी हैं, उन पशुओं के घाव भी भर गए हैं। देखो इस चैनल पर आपको मैंने जो भी ये दवाइयाँ बताई हैं स्टेप बाय स्टेप बताई हैं। यदि आपके पशु में गहरे घाव नहीं है तो कोई एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है और नहीं आपको उस तरह की किसी इंजेक्शन लगाने की ज़रूरत है। बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है तब वो इंजेक्टेबलों की ज़रूरत पड़ती है, वरना आपके पशुओं के इसी दवा से आपके पशुओं के घाव ठीक हो जाते हैं। ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी स्टैंड के साथ शेयर कर दें, बहुत ही अच्छी वीडियो है, ताकि उन्हें भी इस तरह की दिक्कत है तो उनका समाधान हो जाए। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।